इस वीडियो में हम इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेशन प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं। किस तरह से आप एसबीआई इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट कीजिएगा। दो प्रोसेस होते हैं इसके, एक तो आप डेबिट कार्ड के थ्रू एक्टिवेट कर सकते हैं अपने इंटरनेट बैंकिंग को और एक होता है यूजर आईडी के थ्रू। यहाँ पे मैं यूजर आईडी के थ्रू बताने वाला हूँ। डेबिट कार्ड के थ्रू किस तरह से होता है इस पे भी हमने वीडियो बनाया, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस साइड नहीं, इस साइड आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि इससे पहले वाला जो वीडियो है जिसमें हमने इंस्टा सेविंग अकाउंट किस तरह से ओपन किया जाता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तो उसके बारे में सारा प्रोसेस बताया है। केवाईसी वेरिफिकेशन कैसे किया जाता है वो भी हमने उसमें बताया है, तो उस वीडियो को आप जरूर देखिए। जब हम इंस्टा सेविंग अकाउंट के लिए अप्लाई करते हैं तो उसी समय हमें एक कोड यानी यूजर आईडी हमारे मोबाइल नंबर पे भेजा जाता है और उसी यूजर आईडी की मदद से हमें इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट करना होता है। तो आइए देखते हैं सारा प्रोसेस कि किस तरह से आप यूजर आईडी की मदद से अपने इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट कीजिएगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने एक लिंक दिया है, उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगा। आप चाहे तो मैनुअली अपने क्रोम ब्राउजर में टाइप कर सकते हैं online S B I dot com. इस पेज पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, पर्सनल बैंकिंग, कॉर्पोरेट बैंकिंग। हमें काम है पर्सनल बैंकिंग से। पर्सनल बैंकिंग में लॉगिन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस तरह का पेज खुलेगा, आप कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करें। यहाँ आपको यूजर नेम और पासवर्ड इंटर करने कहा जा रहा है। बेसिकली ये ऑप्शन उनके लिए है जिनका पहले से ही इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट है। हमारा इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट नहीं है, हम करना चाहते हैं तो हम इसके लिए साइड में new user register here activate पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही इस तरह का पॉपअप खुल जाएगा। आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करते ही फिर से इस तरह का पॉपअप खुलेगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलता है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो एक और ऑप्शन आपको देखने को मिलता है एक्टिवेशन ऑफ यूजर नेम। जो ऊपर वाला ऑप्शन है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, ये अगर सेलेक्ट करते हैं तो आप डेबिट कार्ड की मदद से अपना इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन हमें करना है यूजर आईडी की मदद से, तो हम नीचे वाले ऑप्शन को चूज करेंगे activation of user name and then नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपसे टेम्पोररी यूजर नेम इंटर करने कहा जा रहा है, सीआईएफ नंबर इंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ आपको इंटर करना है और जो कैप्चा दिया गया है उसे इंटर करना है। अगर आपने हमारे इंस्टा सेविंग अकाउंट किस तरह से क्रिएट किया जाता है उस वीडियो को देखा होगा तो आपको पता होगा कि एक यूजर आईडी हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे भेजा गया था, उसी यूजर आईडी को आपको यहाँ पे इंटर करना है। अगर आपने हमारा वो वीडियो नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दे दिया है। सारा डिटेल अच्छी तरीके से इंटर करने के बाद आपको नीचे सबमिट पर क्लिक करना है। अब आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाता है बैंक द्वारा, उस ओटीपी को यहाँ पे इंटर करना है और नीचे कंफर्म पर क्लिक करना है। कंफर्म पर क्लिक करते ही आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। अब आपसे यहाँ कहा जा रहा है कि आप अपना यूजर नेम और न्यू लॉगिन पासवर्ड क्रिएट कीजिए जो आप रखना चाहते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि यूजर नेम आप नंबर और लेटर के कॉम्बिनेशन के थ्रू बना सकते हैं, कोई भी स्पेशल कैरेक्टर आपको नहीं इंटर करना है।
एग्जाम्पल के तौर पे आपको साइड में मैं दिखा रहा हूं, कुछ इस तरह का यूजर आईडी आपको बनाना होता है। उसके बाद है लॉगिन पासवर्ड। लॉगिन पासवर्ड में आपको upper letter, lower letter, special character और डिजिट का कॉम्बिनेशन करके पासवर्ड क्रिएट करना है। एग्जाम्पल के तौर पे आप यहां साइड में देख सकते हैं। यूजर आईडी पासवर्ड इंटर करने के बाद नीचे सबमिट पर आपको क्लिक करना है। इस तरह का मैसेज आपको देखने को मिलेगा, successfully registered for internet banking. आपको क्लोज पर क्लिक करना है और इस तरह से आपका इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट हो जाता है। लेकिन अभी बात यहीं पे खत्म नहीं होती है। जैसे ही आप इसे क्लोज करते हैं आपके सामने यूजर नेम और पासवर्ड इंटर करने वाला पेज खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड जो अभी आपने क्रिएट किया होगा उसे इंटर करना है और नीचे जो कैप्चा दिया गया है उसे भी इंटर करना है। सारा डिटेल इंटर करने के बाद नीचे लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो फर्स्ट टाइम आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहां आपसे कहा जा रहा है कि आप प्रोफाइल पासवर्ड सेट कीजिए। अब शायद आप सोच रहे होंगे कि प्रोफाइल पासवर्ड क्या है, लॉगिन पासवर्ड क्या है। देखो, लॉगिन पासवर्ड वो पासवर्ड हुआ जिसकी मदद से आप इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन कीजिएगा। वहीं प्रोफाइल पासवर्ड वो पासवर्ड होता है जिसकी मदद से आप ट्रांजैक्शन को कंफर्म करते हैं। साथ ही साथ अगर आप अपने अकाउंट में कुछ भी छेड़छाड़ करते हैं, जैसे लॉगिन पासवर्ड चेंज करना, यूजर आईडी चेंज करना, तो इस केस में क्या है कि आप प्रोफाइल पासवर्ड की मदद से उसे कंफर्म करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका लॉगिन पासवर्ड किसी को पता चल जाता है और वो आपके अकाउंट में इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से लॉगिन हो जाता है तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। जब तक आपका प्रोफाइल पासवर्ड उसे पता नहीं होगा तब तक वो आपके अकाउंट से ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएगा, ना ही आपके अकाउंट के साथ छेड़छाड़ कर पाएगा। तो ये एक तरह से एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है profile password. Profile password create करते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका लॉगिन पासवर्ड और प्रोफाइल पासवर्ड ये सेम नहीं होना चाहिए। अगर ये सेम आप रखते हैं तो आपका जो प्रोसेस है वो आगे नहीं होगा। ऊपर में हमने प्रोफाइल पासवर्ड इंटर किया है और फिर उसी पासवर्ड को फिर से इंटर करके कंफर्म किया है। अब नीचे आपको दिख रहा होगा हिंट क्वेश्चन, सेलेक्ट पर क्लिक करें। क्लिक करते ही कई सारे क्वेश्चन आपको दिख जाते हैं। इनमें से कोई भी एक क्वेश्चन चूज कर लीजिए और यहाँ पे उसका आंसर आप सेट कर लीजिए। आंसर आपको वही रखना है जो आपको याद रहे। बेसिकली मान लेते हैं कि अगर आप अपना प्रोफाइल पासवर्ड भूल जाते हैं तो उस प्रोफाइल पासवर्ड को रिकवर करने के लिए आपसे ये सवाल पूछे जाते हैं और उसका आपको आंसर देना पड़ता है, जो आंसर आपने यहाँ पे डाला होगा। हमने क्वेश्चन आंसर भी चूज कर लिया है। उसके बाद नीचे है place of birth. Place of birth आप अपना इंटर कीजिए और फिर सबमिट पर क्लिक कीजिए। सबमिट पर क्लिक करते ही इस तरह का मैसेज आपको देखने को मिलेगा, your profile password has been set successfully. आपका प्रोफाइल पासवर्ड जो है वो सक्सेसफुली सेट हो चुका है। That's it, आपका इंटरनेट बैंकिंग पूरी तरह से एक्टिवेट हो चुका है। आइए देख लेते हैं कि योनो एसबीआई एप्लीकेशन में फर्स्ट टाइम लॉगिन किस तरह से किया जाता है।
सबसे पहले प्ले स्टोर से योनो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद ओपन करेंगे, इस तरह का पॉपअप खुलेगा, आपको अलाउ पे क्लिक करना है। एंड then नीचे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, new to SBI, existing customer, I have activation code. New to SBI के लिए जब हमें अकाउंट नया खोलना होता है, जो कि हमने पिछले वाले वीडियो में बताया जिसमें हमने इंस्टा सेविंग अकाउंट किस तरह से ओपन किया जाता है योनो एप्लीकेशन के थ्रू, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सेकंड नंबर है एग्जिस्टिंग कस्टमर, हम क्लिक करेंगे एग्जिस्टिंग कस्टमर पर। जैसे ही आप क्लिक करते हैं फिर से तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, log in using internet banking ID, registered with my ATM card, registered with account detail. हम यहाँ पे क्लिक करेंगे log in using internet banking ID, जो कि अभी हमने क्रिएट किया अपना यूजर आईडी और पासवर्ड। क्लिक करने के बाद आपसे कहा जाता है कि क्या आपके पास SBI internet banking का आईडी है, आपको यस पर क्लिक करना है। उसके बाद यूजर आईडी पासवर्ड इंटर करके नीचे सबमिट पर क्लिक करें। यहां आपसे कहा जा रहा है कि आपको एक एम पिन क्रिएट करना होगा। इंटरनेट बैंकिंग योनो एप्लीकेशन में लॉगिन करने का जो प्रोसेस है, दो ऑप्शन आपके सामने रखे गए हैं। एक SBI internet banking user ID और पासवर्ड की मदद से आप लॉगिन कर सकते हैं। दूसरा है 6 डिजिट का आपको एम पिन क्रिएट करना होगा जिसकी मदद से आप लॉगिन कर सकते हैं। नीचे आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको 6 अंकों का पिन क्रिएट करना है, वैसा पिन जो आपको याद रहे। पिन किस तरह से क्रिएट करना है नीचे में इंस्ट्रक्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। आपको इस इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके 6 अंकों का पिन क्रिएट कर लेना है। पिन इंटर करने के बाद नीचे नेक्स्ट पर आप क्लिक करें। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो नंबर आपके बैंक अकाउंट में डाला हुआ है उस पर ओटीपी बैंक द्वारा भेजा जाएगा। ओटीपी यहाँ पे इंटर कीजिए। अगर ओटीपी आपको रिसीव नहीं होता है, रीसेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। ओटीपी इंटर करके नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही इस तरह का पॉपअप आपको देखने को मिलेगा। लिखा हुआ है congratulation you have successfully registered. आपको ओके पर क्लिक करना है और इस तरह से योनो एप्लीकेशन में आप लॉगिन हो जाते हैं। अकाउंट, डिपॉजिट, लोन, कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं जिसका आप यूज कर सकते हैं इस एप्लीकेशन के माध्यम से। तो भैया finally internet banking activation process complete हो गया, लेकिन यहाँ पे जितनी आसानी से मैं आपको दिखाया कि सारा प्रोसेस हो गया, इतनी आसानी से हुआ नहीं, क्योंकि हमें यहाँ एक प्रॉब्लम फेस करना पड़ा। आइए देखते हैं वो प्रॉब्लम क्या है। दरअसल जब मैं यूजर आईडी जो बैंक द्वारा एसएमएस के थ्रू भेजा गया था, उस यूजर आईडी को यूज करके इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट तो कर रहा था, लेकिन ओटीपी हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आ ही नहीं रहा था और इसके लिए मैंने बहुत वेट किया और इसी कारण से हमने नीचे click here to resend the OTP पर क्लिक किया और इस तरह का टैब खुल के सामने आया। इसके बाद भी हमारे नंबर पर ओटीपी नहीं आया, तो फिर मैंने नीचे ओटीपी नॉट रिसीव्ड वाले टैब पर क्लिक किया। उसके बाद मुझे इस तरह का मैसेज देखने को मिला, sorry we are unable to validate the information provided by you, please apply to your home branch for a duplicate password. कहने का मतलब ये है भैया कि इनके अनुसार हमारा जो डाटा है ये ऊपर नीचे आगे पीछे कहीं से भी हमारे डाटा को वैलिडेट नहीं कर पा रहे हैं। एंड then ये कह रहे हैं कि भैया जाओ अपने होम ब्रांच और वहां से आपको अप्लाई करना पड़ेगा डुप्लीकेट पासवर्ड के लिए।
चलो ठीक है, नीचे में लिखा हुआ है should you wish you may print the application form. हमने हियर पे क्लिक किया, जो एप्लीकेशन फॉर्म था वो भी हमने डाउनलोड किया। तो इस तरह के प्रॉब्लम हमने फेस किए, जबकि हमारा यूजर आईडी हमारे मोबाइल नंबर पे आ चुका था, लॉगिन कर रहे थे वो भी नहीं हो रहा था। मतलब बहुत सारा झंझट जो है वो हमें झेलना पड़ा। एक दिन नहीं बल्कि मैं तीन चार दिन ये ट्राई किया और हमेशा जो है मुझे ओटीपी रिसीव नहीं होता था। एंड then finally मैंने सोचा कि चलो ये जो बोल रहे हैं वो करना चाहिए, तो मैंने दो फॉर्म जो है वो डाउनलोड किया। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा ये दो फॉर्म। बेसिकली एक जो फॉर्म है वो है इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेशन करने वाला फॉर्म, ओके, और दूसरा जो फॉर्म है ये वाला, ये है डुप्लीकेट लॉगिन पासवर्ड वाला फॉर्म। मैं इन दोनों फॉर्म को भर के जो ब्रांच है जहां से हमने केवाईसी वेरिफिकेशन करवाया था इंस्टा सेविंग अकाउंट के लिए, जिनका अकाउंट मैं खोल रहा था उन्हीं का इंटरनेट बैंकिंग भी मैं चालू कर रहा था, तो वहां पे जाने के बाद मुझे एक चीज क्लियर हुआ। सबसे पहली बात, जो डुप्लीकेट लॉगिन फॉर्म होता है ये आपको जरूरत तब पड़ता है जब आपका इंटरनेट बैंकिंग ऑलरेडी एक्टिवेट है, तब ये पासवर्ड मान लेते हैं लॉगिन पासवर्ड अगर आप भूल जाते हैं तो उस केस में आप इसकी मदद ले सकते हैं। उसके बाद है ये दूसरा फॉर्म जो कि है इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट करने वाला फॉर्म। तो इस फॉर्म को जब मैं वहां सबमिट करने लगा और मैं सारा स्टोरी जो है उन्हें समझाया कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम मैं फेस कर रहा हूं, तो फिर उन्होंने मुझे ये कहा कि इस फॉर्म को अभी आप रखिए और आप तीन चार दिन वेट कीजिए, आपका केवाईसी वेरिफिकेशन वगैरह हो चुका है, थोड़ा सा आप और वेट कर लीजिए, आपका जो डिटेल है वो अभी डाटा में हमारा नहीं चढ़ा है, यानी जो नंबर है मोबाइल नंबर वो हमारे डाटा में, मतलब आपके डाटा में नहीं चढ़ा है, तो वो पाँच से छह दिन में चढ़ जाएगा। उसके बाद फिर जाके आपका इंटरनेट बैंकिंग वाला जो प्रोसेस है आप करेंगे, ओटीपी आपको आएगा एंड then कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। तो उन्होंने जैसा कहा मैं फॉर्म लिया, घर आया एंड then कुछ भी नहीं। उन्होंने पांच दिन कहा था, मैं तीन दिन के बाद ही ट्राई किया और उसके बाद मेरा जो इंटरनेट बैंकिंग प्रोसेस है जो कि अभी मैंने आपको करके दिखाया वो हो गया। अगर आप भी इस तरह का प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आपको घबराना नहीं है। लोग घबरा जाते हैं थोड़ा सा, अरे भैया ये क्या हो रहा है, हमने उसका वीडियो देखा था तो उसमें तो फटाफट हो गया था इंटरनेट बैंकिंग वाला, मेरे में नहीं हो रहा है, क्या चक्कर है, फलाना है ढिनका है। तो ये चीज आप मत करना। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैंने बता दिया है कि आपको क्या करना होता है। और अगर आपको बैंक में जाके ही एक्टिवेशन करवाना है तो आप फॉर्म जो है वो डाउनलोड करके वहां सबमिट करेंगे और फिर सारा प्रोसेस जो है वो आपका हो जाएगा। तो भैया अब सवाल है उन सवालों की जो आपके द्वारा पूछे गए हैं, और ये जितने भी सवाल हैं इनका जवाब जो बैंक के थ्रू मुझे मिला है तो वो मैं आपको बता रहा हूं। पहला सवाल राज पांडे ने किया है, सर इंस्टा सेविंग अकाउंट में एक बार केवाईसी कंप्लीट करने के बाद फिर से केवाईसी करना पड़ेगा क्या? नहीं, अगर आपका केवाईसी एक बार हो जाता है तो आपको फिर से केवाईसी करने की जरूरत नहीं है। दूसरा सवाल फैजल खान के द्वारा पूछा गया है, मैं बेंगलोर में हूं, मेरा परमानेंट एड्रेस बिहार का है, मैंने अभी इंस्टा सेविंग अकाउंट खोला है, मेरा कार्ड कहाँ जाएगा?
अब देखो, आप कहीं भी रह रहे हो, चाहे बेंगलोर में या फिर बिहार में, जो आपका परमानेंट एड्रेस आधार कार्ड पे मेंशन है, that means कि जब हम इंस्टा सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो इंस्टा सेविंग अकाउंट के लिए हमारा आधार कार्ड जो है वो कंपलसरी है। अब आपके आधार कार्ड पे जो एड्रेस मेंशन होगा उसी एड्रेस पे आपका डेबिट कार्ड आपको भेजा जाएगा। अगला सवाल है आर के खान के तरफ से, भाई मैं कई दिनों से इंस्टा सेविंग अकाउंट खोल रहा हूं लेकिन नहीं खुल रहा। अगर आप ट्राई कर रहे हैं और आपका अकाउंट नहीं ओपन हो रहा है, that means कि आपका पहले से ही स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट होगा। अगर इस तरह का मैसेज आपको देखने को मिलता है तो data enter by you resemble with an existing application, please visit nearest branch to open regular saving account. दरअसल क्या होता है कि हम पहले से ही अकाउंट खुलवाए हुए रहते हैं और कई दिनों से हम उस अकाउंट को देखते भी नहीं है, यानी एक साल दो साल हो जाता है हम अकाउंट को यूज नहीं कर रहे हैं, तो वो अकाउंट मेरा क्लोज हो जाता है। हमें लगता है कि हमारा तो अकाउंट क्लोज हो चुका है, चलो नया अकाउंट खोलते हैं। लेकिन यहाँ पे जब आपको पासबुक मिलता है तो उस पासबुक में आपका CIF number होता है, बेसिकली वो यूजर आईडी नंबर होता है। वो हर कस्टमर का एक कस्टमर आईडी क्रिएट हो जाता है बैंक में। उस आईडी की मदद से आप उस बैंक में जितना भी अकाउंट खुलवाना चाहें आप खुलवा सकते हैं। अब जो आपका अकाउंट क्लोज हो चुका है वो अकाउंट आपका क्लोज हो चुका है, लेकिन जो यूजर आईडी है वो आपका एक्टिवेट है और इसी कारण से इस तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं। अगर इस तरह का प्रॉब्लम आपको होता है तो आपको बैंक जाना पड़ेगा और वहां पे आपको बात करनी होगी। अगला सवाल है शुभेच्छा रमेश के द्वारा, Is it okay if I visit a branch in different city and not the one mentioned in my Aadhaar or address proof? इस सवाल का जवाब मैं वही दे रहा हूं जो मेरे नजदीकी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ब्रांच है, वहां पे मैंने इस चीज को कंफर्म किया है। मैंने उन्हें बताया कि जो एड्रेस प्रूफ है उसमें एड्रेस दूसरा है और मैं यहाँ रह रहा हूं, तो क्या मैं आपके ब्रांच में यहाँ अकाउंट खुलवा सकता हूं या फिर नहीं खुलवा सकता हूं? तो उन्होंने कहा कि आप नहीं खुलवा सकते, हम आपका अकाउंट नहीं खोल सकते। लेकिन मैंने उनसे कहा कि मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है और मुझे अकाउंट जरूरी है, मुझे खुलवाना है। तो फिर उन्होंने कहा कि ठीक है, हम आपका अकाउंट खोल देंगे, लेकिन उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन लिख के देना पड़ेगा और साथ ही साथ जो प्रूफ ऑफ एड्रेस है आपका, मतलब जहां का भी है वो, और पैन कार्ड और दो फोटो ये लगेंगे, लेकिन एक एप्लीकेशन आपको लिख के देना पड़ेगा। तो फाइनली ये कंफर्म हो गया है कि आप कहीं भी रह रहे हो तो आपका अकाउंट जो है वो खुल जाएगा, जहां भी आप खुलवाना चाहते हैं, कहीं का भी एड्रेस प्रूफ है वो चल जाएगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की मैं बात कर रहा हूं। अगला सवाल है अंकित इज लाइफ के द्वारा, इंस्टा सेविंग अकाउंट का फुल केवाईसी करने के बाद क्या मेरा अकाउंट रेगुलर सेविंग अकाउंट हो जाएगा? जी हाँ, जैसे ही आपका फुल केवाईसी वेरिफिकेशन हो जाता है इंस्टा सेविंग अकाउंट में तो फिर आपका अकाउंट रेगुलर सेविंग अकाउंट के थ्रू ही काम करेगा। अगला सवाल है रतन दास द्वारा, भाई पासबुक कब मिलेगा?
इंस्टा सेविंग अकाउंट किस तरह से ओपन किया जाता है उस पर जो हमने वीडियो बनाया है, तो साथ ही साथ हमने पासबुक भी आपको दिखाया है कि पासबुक आपको दिया जाता है। लेकिन जब आपका फुल केवाईसी वेरिफिकेशन हो जाएगा उसके बाद आपको वहां बोलना पड़ता है कि आपको पासबुक चाहिए। जब आप ऐसा बोलेंगे तो फिर वो आपको पासबुक देंगे। अगला सवाल है हरि कृष्णा जी के द्वारा, बैंक वाले केवाईसी नहीं कर रहे हैं, क्या करें? ऐसे कैसे नहीं कर रहे हैं केवाईसी, मुँह मतलब ऐसा कुछ आपको नहीं करना है। ओके, कहने का मतलब यह है कि अगर आपने सारे रूल को फॉलो किया है जो इंस्टा सेविंग अकाउंट खोलने वक्त हमें करना पड़ता है, और साथ ही साथ जो डॉक्यूमेंट हमारा है वो भी बिल्कुल सही है, तो केवाईसी वेरिफिकेशन जो है वो जरूर करेंगे। अगर नहीं करते हैं तो आप कंप्लेन कर सकते हैं। तो फाइनली इंस्टा सेविंग अकाउंट के ऊपर जो हमने वीडियो बनाया है, इस वीडियो को लेके कंप्लीट हो चुका है और इसके लिए मुझे बहुत वेट करना पड़ा, 20-25 दिन मुझे वेट करना पड़ा। डेबिट कार्ड आने में मुझे 17 दिन लग गए, पासबुक, केवाईसी वेरिफिकेशन, यहाँ पे जो प्रॉब्लम हमने फेस किए, फिर बैंक जाके उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फलाना ढिनका। तो इसके लिए एक छोटा सा लाइक अगर आप कर देंगे तो अच्छी बात होगी, और चैनल सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल भी आप दबा दीजिए। साथ ही साथ यहाँ पे जो इंस्टा सेविंग अकाउंट और डिजिटल सेविंग अकाउंट के बीच में क्या डिफरेंस होता है उसका वीडियो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और इंस्टा सेविंग अकाउंट किस तरह से ओपन किया जाता है, फुल केवाईसी प्रोसेस कैसे होता है वो भी हमने बताया, वो वीडियो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोनों वीडियो आप देखना चाहें देख सकते हैं, और इंटरनेट बैंकिंग वाला तो आप समझ गए। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में किसी भी तरह का कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, भैया बिंदास आप अपने आ, सवाल को हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, और अगर हमारे लिए कोई सुझाव है तो वो भी आप हमें जरूर बताइए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।